शहर की वीरांगना संस्था एक ऐसी संस्था है जो पिछले कई वर्षों से शहर के छोटे बच्चों के लिए आत्म सुरक्षा की शिक्षा देने का काम कर रही है। नए शुक्रवारी स्थित गाड़ी खाना परिसर के एनएमसी स्कूल के मैदान पर ग्रीष्मकालीन शिविर का आयोजन कर छोटे बच्चों को रोप, मलखम, शिवकालीन शस्त्र, फ्लोर जिम्नास्टिक, क्रॉस फिटनेस आदि का शानदार शिक्षण दिया जा रहा है। गाड़ी खाना परिसर से पेश है संवाददाता संजय मेरे इनकी ये रिपोर्ट। बल में बल अपना बल में आइए देखते हैं। वीरांगन संस्था द्वारा ग्रीष्मकालीन शिविर का शानदार आयोजन किया गया है। nagpur के गाड़ी खाना में शिविर का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। छोटे बच्चों को आत्मसुरक्षा के गुर सिखाए जा रहे हैं। संगठन ने प्रवेश की तारीख 5 मई तक बढ़ा दी है। वीरांगन क्रीड़ा एवं सांस्कृतिक संस्था पिछले चार साल से nagpur में काम कर रही है। संस्था द्वारा हर वर्ष शानदार सांस्कृतिक, सामाजिक, औद्योगिक और खेल के क्षेत्र में अनायास काम करता है। इस वर्ष वीरांगन संस्था द्वारा ग्रीष्मकालीन शिविर का आयोजन किया गया है। तीन साल की उम्र के खिलाड़ियों का भी इस समर कैंप में रिस्पांस मिल रहा है। संस्था ने तीन वर्ष और तीन वर्ष से अधिक के खिलाड़ियों के लिए शुरू किया है। शिविर में मलखाम, रोप टांगता, मलखाम, शिवकालीन शस्त्र, फ्लोर जिम्नास्टिक, क्रॉस फिटनेस शामिल है। शाम छह बजे से गाड़ी खाना मैदान में नियमित ग्रीष्मकालीन शिविर का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। खिलाड़ियों और अभिभावकों द्वारा मिल रहे अच्छे प्रतिसाद को देखते हुए संगठन ने प्रवेश की तारीख पाँच मई तक बढ़ा दी है। शहर की वीरांगना संस्था एक ऐसी संस्था है जो पिछले कई वर्षों से शहर के छोटे बच्चों के लिए आत्म सुरक्षा की शिक्षा देने का काम कर रही है। नई शुक्रवारी स्थित गाड़ी खाना परिसर के एनएमसी स्कूल के मैदान पर ग्रीष्मकालीन शिविर का आयोजन कर छोटे बच्चों को रोप, मलखाम, शिवकालीन शस्त्र, फ्लोर जिम्नास्टिक, क्रॉस फिटनेस आदि का शानदार शिक्षण दिया जा रहा है। गाड़ी खाना परिसर से पेश है संवाददाता संजय मिरे इनकी ये रिपोर्ट। बल में बल अपना बल। मैं इस मौके पर वीरांगना संस्था के संस्थापक अध्यक्ष और मलखाम खेल में जिन्हें महारत हासिल है ऐसे विदर्भ nagpur के बेहतरीन खिलाड़ी एवं प्रशिक्षक निनाद दीक्षित इनसे बातचीत की है संवाददाता संजय मिरे इन्होंने। आइए देखते हैं।
दर्शकों नमस्कार। इस समय में बीसीएन की टीम nagpur के गाड़ी खाना के उस एक स्कूल के प्रांगण में खड़ी है, जहां पे वीरांगना क्रीड़ा प्रबोधिनी की ओर से यहां पे बच्चों को लाठी काठी, तलवार, भाला आदि सिखाए जा रहे हैं। ये गुर इसलिए सिखाए जा रहे हैं ताकि बच्चे अपनी आत्मरक्षा करें, क्योंकि दिन ब दिन जिस प्रकार से शहर में, पूरे देश में जो असमत लुटी जा रही है, बच्चे जो खुद को असुरक्षित महसूस कर रहे हैं, ऐसे में बच्चे उम्र से भले ही छोटे हो, मगर ये अगर वे गुण सीख ले, ये गुर, ये पैर पैतरे यदि वे सीख ले तो यकीनन वे अपनी सुरक्षा कर सकते हैं। इस बात को लेकर आज बीसीएन की टीम पहुंची है nagpur के इस परिसर में, जहां पे इस समय में मास्टर जी निनाद दीक्षित हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानने चाहेंगे। मास्टर जी, ये बताएं कि जिस प्रकार से आज छोटे बच्चों को ये जो गुर सिखाया जा रहा है, जैसे मलखाम है, रोप है, तलवारबाजी है, ये सब सिखाने के पीछे का उद्देश्य क्या है?
नमस्कार, सबसे पहले तो धन्यवाद, आप यहाँ इस हमारे ग्राउंड पे आए और हमारे इस कार्य की आपने कार्य को आपने सराहा। हमारे सभी सदस्यों को ये महत्वपूर्ण लगा कि हम बच्चों को आत्मरक्षा के लिए शस्त्र और शिवकालीन शस्त्र प्रमुख तौर पे शिकाए सिखाए। इसका कारण ये था कि अपनी जो संस्कृति है, अपनी संस्कृति में जो शस्त्र कला, युद्ध कला रची गई है, बनाई गई है, उसको आज के युवा जाने। इस कारणवश हमने ये निर्णय लिया और उसके साथ में ही हमने कुछ ऐसे खेल सिखाना प्रारंभ किया है, जैसे मल्लखाम हुआ, शस्त्र हुआ, उसके बाद में रोप मल्लखाम, जो पुराने खेल है और उन खेलों को उतनी, उतना ना नाम मिलता है, ना पैसा मिलता है, ना नेम फेम कुछ भी नहीं मिलता, पर उन खेलों को, उन खेलों के प्रति जागरूकता समाज में होना आवश्यक है, ये हमको लगा। इसलिए यही एक उद्देश्य था कि हम इन खेलों का प्रशिक्षण दें।
तो आप थे निनाद दीक्षित, जिन्होंने बखूबी के साथ बात करते हुए ये कहा कि किस प्रकार से आज यहाँ पे जो छात्र छात्राएं, छोटे बच्चे इस परिसर से नहीं बल्कि पूरे nagpur शहर से, अधिकांश इलाके से यहाँ पे बड़े पैमाने पे छोटे बच्चे आए हुए हैं। उनके माता-पिता स्वयं आकर उन्होंने यहाँ पे बच्चों को एडमिशन दिलवाई है, वो इसलिए ताकि बच्चे अपनी आत्मरक्षा कर सके। आए दिन हम देखते हैं कि क्रिकेट हो या हॉकी हो, इन गेमों को तो काफ़ी बढ़ावा खेलों को दिया जाता है, बावजूद उसके जो पुरातन काल के जो गेम, गेम थे, जो खेल थे, वो कहीं ना कहीं दूर होते हुए नजर आ रहे हैं। जैसे कि हम आपको बता दें कि मलखाम या रोप ये वो खेल है जहां, अ, हर किसी का शरीर मजबूत होता है और आत्मविश्वास भी बढ़ता है। तलवारबाजी हो या फिर डंडा किस प्रकार से चलाना है, इसका भी गुर यहाँ पे सभी सिखाए जाते हैं। निनाद दीक्षित ये बेहतरीन एक मास्टर जी यहाँ पे बच्चों को सभी पैर पैतरे सिखा रहे हैं ताकि बच्चे अपनी रक्षा खुद करें, ना कि किसी के ऊपर में आत्मनिर्भर रहें। nagpur के इस प्रांगण से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS nagpur.
Studio.